वणक्कम। भारत माता की। बोल मोदी सरकार की।
आजादी के बाद से अब तक सत्रह बार लोकसभा चुनाव हुए हैं और दिलचस्प बात यह है कि लगभग आधी बार यानी कि आठ दफा मुख्य विपक्षी पार्टी पचास से नीचे सीटों पर सिमट गई. दो हज़ार चौदह के चुनाव में मोदी की ऐसी लहर आई कि कांग्रेस हवा हो गई और फिर मोदी लहर की आंधी में कांग्रेस की बुरी तरह हार हुई. वहीं एक बार फिर लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे सियासी तापमान चढ़ता जा रहा है. इसके लिए बीजेपी सत्ता की हैट्रिक लगाने को बेताब दिख रही है. इसके लिए पार्टी ने तीन सौ सत्तर सीटें जीतने का टारगेट सेट भी कर दिया है. तो PM modi ने एनडीए गठबंधन के लिए अब की बार चार सौ पार का लक्ष्य तय किया है. बीजेपी दोनों टारगेट को पूरा करने के लिए अपना सियासी कुनबा बढ़ाने के साथ साथ विपक्षी दलों के दिग्गज नेताओं को भी अपने पाले में करने में जुटी है. बीजेपी PM modi की अगुवाई में फुल कॉन्फिडेंस में है, जबकि दो हज़ार चौबीस का चुनाव कांग्रेस के लिए सियासी वजूद को बचाए रखने से भी जुड़ा है. news अठारह ने लोकसभा चुनाव से पहले जनता का मूड जानने के लिए अब तक का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल किया है. इस ओपिनियन पोल में एक लाख अट्ठारह हजार से ज्यादा लोगों की राय को शामिल किया गया है. news अठारह के मेगा ओपिनियन पोल के मुताबिक एक बार फिर केंद्र में बीजेपी की सरकार बनती दिख रही है. ओपिनियन पोल के मुताबिक लोकसभा की पांच सौ तिरालीस सीटों में एनडीए को चार सौ ग्यारह सीटें मिलती दिख रही हैं, जबकि अकेले बीजेपी को साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें मिलती दिख रही हैं. वहीं विपक्षी गठबंधन इंडिया को एक सौ पांच सीटें मिलने का अनुमान है. अन्य को सत्ताईस सीटें मिल सकती हैं. अगर हम वोट प्रतिशत की बात करें तो एनडीए गठबंधन को अड़तालीस फीसदी वोट मिलने की उम्मीद है. वहीं विपक्षी गठबंधन इंडिया को बत्तीस और अन्य को बीस फीसदी वोट मिल सकता है. मतलब साफ है कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाला एनडीए गठबंधन भारी बढ़त की तरफ जाता दिखाई दे रहा है. पार्टी की रणनीति का सबसे बड़ा आधार और चुनाव प्रचार अभियान का केंद्र प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता है. इसके अलावा बीजेपी के शीर्ष नेताओं का लगातार बूथ स्तर तक जुड़ाव भी पार्टी के पक्ष में जा सकता है. इसके अलावा केंद्र सरकार के बीते पांच सालों में बड़े और कड़े फैसले भी आगामी चुनाव के नतीजों को खासे प्रभावित करने का मादा रखते हैं. वैसे तो भाजपा देश के सभी राज्यों में ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतने की कोशिश में जुटी हुई है, लेकिन तीन सौ तीन से तीन सौ सत्तर पहुंचने के लिए उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु, पंजाब, झारखंड और छत्तीसगढ़ पर पार्टी की खास नजर बनी हुई है. बीजेपी का दावा है कि इस बार कांग्रेस चालीस के आंकड़े को भी नहीं छूने वाली है. बीजेपी ही नहीं, इंडिया गठबंधन से अलग होने के बाद ममता बनर्जी भी कांग्रेस के लिए ऐसा दावा कर चुकी है. पिछले पांच सालों के चुनावों पर नजर डालें तो दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव से पहले उत्तर भारत के चार राज्यों में कांग्रेस की सरकार थी. पंजाब, राजस्थान, madhya pradesh और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सत्ता थी, लेकिन एक एक करके सारे राज्य छिनते गए. madhya pradesh में कांग्रेस नेताओं की बगावत से सरकार गई और बाकी राज्यों में चुनाव हार गई. madhya pradesh में इस बार और भी बुरी स्थिति रही. वहीं बीजेपी उत्तर भारत में काफी मजबूत स्थिति में खड़ी नजर आ रही है. ऐसे में उत्तर भारत में कांग्रेस का धीरे धीरे सिमटना उनके लिए बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकता है. कांग्रेस की कोशिश दक्षिण से अपनी सीटें बढ़ानी है, लेकिन बीजेपी भी दक्षिण पर फोकस कर रही है और अपना सियासी कुनबा भी बढ़ा रही है. अब देखना यह होगा कि दो हज़ार चौबीस में बीजेपी रिकॉर्ड की झड़ी लगाएगी या फिर इंडी गठबंधन रास्ते का रोड़ा बनेगी.